अमस्कार देश और दुनिया की एहन खबरों के खास कारेकरम देश विदेश में आपका स्वागत है मैं हूँ सुधानशु सारस्वत कारेकरम की शुरुवात करेंगे चीन की महत्वाकांश योजना पोलर सिल्क रोड की खबर से और जानेंगे कि आखिर चीन के लिए इस योजना की क्या अहमियत है चीन व्यापार को लेकर अपनी महत्वाकांश योजनाओं को लगातार लागू करता जा रहा है चीनी सरकार ने हाली में अपनी आगामी योजना पोलर सिल्क रोड की घोशना की है चीन की यह महत्वाकांची योजना उत्री धुरू के आसपास एक समुद्री मार्ग तयार करने की है जिससे व्यापार किया जा सके राश्पती शी जिन पिंग ने 2013 में इस योजना का जिक्र किया था चीन ने एक बार फिर से अपनी नई परियोजना की घोशना की है यह है पोलर सिल्क रोड जोकी चीन की सिल्क रोड और वन बैल्ट वन रोड का ही हिस्सा है चीन अगर ऐसा करने में कामियाब होता है तो उत्तरी अमेरिका, पूर्वी एशिया और पश्चिमी यॉरॉप के तीन बड़े आर्थिक द्रुवों को जोडने में सफल होगा चीन चाहता है कि जलवायू परिवर्तन के कारण अंतर राश्रे व्यापार को और सुगम बनाया जाए चीनी सरकार के अनुसार अगर ये रूट बनता है तो व्यापार में समय और लागत की बचत होगी इस दुरगम सागर के लिए किसी भी एशियाई देश ने पहली बार समुद्री मार की रह प्रशस्त करने के लिए अपना इरादा जाहिर किया है हाल के वर्शों में चीन नए अंतरराश्ट्रिय समुद्री मार को और बंदरगाहों को लेकर भी काफी सक्रिय हुआ है चीन चाहता है कि वो व्यापार के लिए कम वक्त और कम दूरी वाले नए मार को साधे ना कि पुराने और ज्यादा समय लेने वाले मारगों पर ही निरब़ रहे चीन पैनेमा रूट से अपनी निरब़ता कम करना शाहता है एक अनुमान के अनुसार अगर इस रूट का निरभान चीन कर लेता है तो पैनेमा चैनल के रास्ते रोटरेडम से चीन आने में अभी जितना वक्त लगता है उससे 20 से 48 दिन कम लगेंगे इस महसागर में चीन का कोई समुदरी तर्ट नहीं है यहां रूस, अमेरिका, कैनेडा, आइसलेंड, स्वीडन, नौर्वे, फिनलेंड और डैन्मार्क जैसे देशों की मौझूदगी है इन देशों के बीच अपने अपने हितों को लेकर विवाद भी है हलाकि 2013 से चीन आर्केटिक काउंसिल में परियव एक शक सदस्य के तौर पर काम कर रहा है 2013 के बाद चीन शक के दाइरे में है कहा जाता है कि चीन इस इलाके की प्राक्रितिक गैस और तेल पर नियंतरण की होड में शामिल होने की मन्शा रखता है हलाकि चीनी सरकार ने इन आरोपों और संदेहों को सिरे से खारिज किया है चीन की विस्तारवाद इनीती बहुत तेजी से काम कर रही है चीन चाइना पाकिस्तान एकनॉमिक कॉरिडोर पर भी काम कर रहा है भारत चीन के वन बैल्ट वन परियोजना का हिस्सा बनने से इनकार कर चुका है भारत को भी व्यापारिक मारगों का विकल्प तेजी से तलाशना होगा ब्यूरो रिपोर्ट जन टीवी नियूज